नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज का हमारा विषय है कि कुछ जातक शून्य से शिखर पर कैसे पहुँच जाते हैं, जीरो से हीरो बन जाते हैं, जीरो से शुरुआत करते हैं और अरबों का मालिक बन जाते हैं। आखिर हथेली में ऐसी कौन सी चिन्ह होती है जो उसे अरबपति बना देती है, करोड़पति बना देती है? जैसे ही वह युवा अवस्था में पहुँचता है, उम्र उसकी 25 से ज़्यादा, 27, 28, 30, 32, 30 की उम्र के बाद वो अत्यधिक तरक्की कर लेता है। आखिर कौन से कारण होते हैं, उन्हीं कारणों पे कुछ हम चर्चा करेंगे। चर्चा करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। हाँ, तो आगे बढ़ते हैं। चर्चा में हम कह रहे थे कि कुछ लोग तरक्की बहुत ज़्यादा करते हैं। तो सबसे पहले जो देखा जाता है, पुरुष अपने दाहिने हाथ को और महिलाएं बाएं हाथ को देखें, अपनी हथेली की बनावट को देखें। हथेली की बनावट में सबसे पहले यह देखा जाता है कि हथेली की बनावट कुछ चकोर सा लिया हुआ हो, मतलब ये उंगलियां जो है सब कुछ जो है ना, ये उंगलियां जो है इनकी बनावट कुछ ऐसी हो कि ऐसा लगे कि ये स्ट्रेट है, एक जैसी जो है एक जगह से शुरू हुई, ऐसा लगे लगभग हथेली को थोड़ा सा चकोर नुमा हो, पहला बात। दूसरा पॉइंट जो है कि हथेली गद्देदार हो। आप अपने हथेली को इस प्रकार से छुए तो ऐसा समझ में आएगा कि हथेली आपका गद्देदार है, बहुत ज़्यादा गद्देदार हथेली हो। और उसके माउंट्स, पर्वतों पर विशेष ध्यान जाता है। तरक्की पर्वतें दिलाती है, माउंट्स दिलाती है, रेखाएं सिर्फ आपको तरक्की नहीं दिला सकती। तो उसमें सबसे ज़्यादा है कि आप कुछ माउंट्स जो बहुत ज़्यादा आवश्यक है, जैसे गुरु पर्वत, समाज में पद प्रतिष्ठा के लिए गुरु, शनि धन के लिए शनि, सूर्य मान मान सम्मान, राज्य से लाभ, बुध व्यापार से लाभ, शुक्र शुक्र विलासिता, उच्च रहन सहन को दिखलाता है। तो इन सब चीज़ों में कुछ पर्वतें, ऐसे तो सभी पर्वतें सभी के हाथों में अच्छी नहीं होती है, लेकिन कुछ लोगों के हाथों में कुछ पर्वतें, जिसमें से तीन पर्वतें अगर आपके हाथ में अच्छी हो गई तो आप अच्छे तरक्की कर सकते हैं। जैसे कि शनि पर्वत का ठीक ठाक होना आवश्यक है धन के लिए, सूर्य पर्वत मान प्रतिष्ठा के लिए आवश्यक है, शुक्र पर्वत भोग विलास, अगर शुक्र पर्वत दबा हुआ है बाकी अच्छा है तो आपके पास धन रहेगा लेकिन आप उपयोग नहीं कर सकेंगे। अरबों की संपत्ति है लेकिन आप साधारण रहन सहन में रह जाइएगा। आपने देखा होगा समाज में ऐसे कुछ लोग होते हैं जो करोड़ों अरबों की संपत्ति के बावजूद बहुत साधारण रह जाते हैं। तो शुक्र पर्वत अच्छा होने से, ये हमारा शुक्र का क्षेत्र है, शुक्र पर्वत अच्छा होने से लोग जो है काफ़ी भोग विलास, सुख संपत्ति, घर, गाड़ी, बंगले, मकान, रहन सहन, खान पान, इन सब चीज़ों को जोड़कर देखा जाता है। सबसे पहले हम अपनी जो है रेखाओं की बात करते हैं। पर्वतों के बाद जो है रेखाओं की स्थिति है कि आयु रेखा स्पष्ट होनी चाहिए, पतली और स्पष्ट होना चाहिए। बहुत ज़्यादा मोटी आयु रेखा अच्छी नहीं मानी जाती है। आयु रेखा पतली और स्पष्ट हो, क्लियर हो, क्योंकि आयु रहेगी तो ही सब कुछ सुख सुविधा आपको मिलेगा। दूसरी स्थिति है कि अच्छी भाग्य रेखा, अच्छी भाग्य रेखा मानी जाती है कि शनि से जो है मणिबंध तक, मणिबंध से निकलकर शनि पर पहुंचने वाली भाग्य रेखा आदमी को, इंसान को बहुत आगे बढ़ाती है। तो ये एक भाग्य रेखा अच्छी क्वालिटी का माना जाता है।
भाग्य रेखा अच्छी हो, आपके भाग्य रेखा से अगर एक रेखा गुरु पर्वत की ओर जाती हो तो ये ये दर्शाता है कि ऐसे जातक करोड़पति अवश्य होंगे। साथ में इनको समाज में मान प्रतिष्ठा भी काफ़ी मिलेगा, क्योंकि गुरु से रिलेशन बन रहा है, ये शनि है, ये गुरु है। अन्य जो बातें हैं कि आपकी आयु रेखा पर इस प्रकार से अगर ऊपर की ओर बढ़ती हुई रेखाएं जितनी ज़्यादा दिखती हो, जितनी ज़्यादा संख्या में ऊपर की ओर बढ़ती हो, ये ध्यान दें, आप जीवन में उतनी ज़्यादा तरक्कियां करी करिएगा और तरक्की करते चले जाइएगा, आगे बढ़ते चले जाइए। ये कुछ चिन्ह हैं, ये रेखाएं जितनी ज़्यादा होगी पतली पतली संख्या में। एक बात सबसे बड़ी बात है ध्यान देना, राहु रेखाएं नहीं होनी चाहिए। राहु रेखा अगर इस प्रकार से आपके जीवन में बनती है तो ये आपके तरक्की को छीन कर देगा। रेखाएं कितनी भी अच्छी हो, ये आपको बाधा डालेगा ही डालेगा। राहु रेखाएं बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। अन्य जो शुभ चिन्ह है सूर्य रेखा, सूर्य रेखा एक हो तो अच्छा, दो है तो और अच्छा। सूर्य रेखा अगर लंबी हो तो बहुत अच्छा। अगर इसका रिलेशन अगर हम इस प्रकार से भाग्य रेखा से बन जाए तो ऐसे जातक अरबपति बनते हैं। भाग्य रेखा से निकलता हुआ सूर्य रेखा स्पष्ट हो, क्लियर हो, किसी तरह का काट छाट नहीं हो। अगर ये रेखा नहीं है, सूर्य में उतना दम नहीं, छोटा है, कोई बात नहीं, लेकिन अगर बुध से कोई रेखा आके इस प्रकार से अगर भाग्य रेखा में मिल जाए तो ये है कि व्यापार के क्षेत्र से आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलने वाला है। बड़े बड़े बिजनेसमैन के हाथ में केतु पर मछली अवश्य देखा जाता है। अगर केतु क्षेत्र पर आपका मछली है बनता है तो आप बड़े बिजनेसमैन बन सकते हैं, करोड़ों के मालिक।